हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए sharirik shiksha या physical education के अति महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों की एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूं। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। चलिए दोस्तों, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, वह प्रशिक्षण जिसमें विश्राम के समय का सर्वाधिक लाभ उठाया जाता है। वह प्रशिक्षण जिसमें विश्राम के समय का सर्वाधिक लाभ उठाया जाता है। चार ऑप्शन है, इनमें से सही आंसर है अंतराल प्रशिक्षण। अगला क्वेश्चन है, प्रतियोगिताओं में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हेतु निम्न में से कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? प्रतियोगिताओं में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हेतु निम्न में से कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? सही आंसर है प्रशिक्षण। अगला क्वेश्चन है, तनाव होने पर हमारे शरीर में कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तनाव होने पर हमारे शरीर में कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? सही आंसर है एड्रेनालिन। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस प्रतियोगिता का दूसरा नाम राउंड रॉबिन टूर्नामेंट है? इनमें से किस प्रतियोगिता का दूसरा नाम राउंड रॉबिन टूर्नामेंट है? सही आंसर है लीग टूर्नामेंट। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश में नाडा या नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी कब अस्तित्व में आई? हमारे देश में नाडा या नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी कब अस्तित्व में आई? सही आंसर है 2005 में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से वाडा अर्थात वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के गठन का वर्ष है। निम्न में से वाडा अर्थात वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के गठन का वर्ष है कौन सा है? सही आंसर है सन 1999। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी हमारी आनुवंशिक विरासत है? इनमें से कौन सी हमारी आनुवंशिक विरासत है? चार ऑप्शन हैं। सही आंसर है गति। गति हमारी आनुवंशिक विरासत होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पानी में घुलनशील विटामिन नहीं है। निम्न में से पानी में घुलनशील विटामिन नहीं है कौन सा? Vitamin A. Vitamin B और विटामिन सी पानी में घुलनशील होते हैं, जबकि विटामिन ए पानी में घुलनशील नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन डी की अल्पता से वयस्कों में होने वाला रोग है। विटामिन डी की अल्पता से वयस्कों में होने वाला रोग है। कौन सा है? सही आंसर है ऑस्टियोमलेशिया। विटामिन डी की अल्पता से या कमी से बच्चों में रिकेट्स, जबकि वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी या रोग होता है। सही आंसर है ऑस्टियोमलेशिया। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विषम है? इनमें से कौन सा विषम है? चार ऑप्शन हैं PCOD, SPD, OCD, ADHD। सही आंसर है PCOD। SPD, OCD और ADHD ये मानसिक विकार हैं, जबकि PCOD एक प्रजनन संबंधी महिलाओं का विकार है। सही आंसर हुआ PCOD। दोस्तों, अभी के वीडियो के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।